हेलो एवरीवन, सो आज हम डिस्कस करेंगे Haematinics के बारे में, ठीक है। तो Haematinics होते हैं क्या है, जैसे इसके नाम से पता चल रहा है हीम, तो Haematinics उन सब्सटेंस को बोला जाता है जो हमारी ब्लड के फॉर्मेशन के लिए रिक्वायर होते हैं, ठीक है। और एनीमिया में हम इन, अ, के ट्रीटमेंट में इनको यूज करते हैं। So these are the substance required for the formation of the blood and are use for the treatment of the anaemia, ठीक है। एनीमिया के ट्रीटमेंट में हम इसको यूज करते हैं। तो बात आती है कि एनीमिया होता क्या है। जैसे आम भाषा में हम बात करते हैं खून की कमी, है ना, तो उसी को हम एनीमिया बोल देते हैं। सो, इसलिए मैंने लाइन लिखी है पहले वाली, low blood level in body, ठीक है। लेकिन अगर इसकी प्रोफेशनली थोड़ा और अच्छे से बात करें तो इसका मतलब होता है mainly loss of RBC. RBC का लॉस होना, आरबीसी के जो काउंट है उनका कम होना, तो उसे हम बोलते हैं एनीमिया, ठीक है। उसको, उसके ट्रीटमेंट में जो, जितने भी यूज होने वाले सब्सटेंस उसे हम Haematinics बोल सकते हैं, क्योंकि ये ब्लड फॉर्मेशन में, में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब इसके कॉजेज क्या हो सकते हैं एनीमिया के, तो यहाँ पे कुछ कॉजेज हैं। देखो, अब आरबीसी क्या होती है हमारी बॉडी के अंदर, जो रेड ब्लड सेल्स होती है ना, उनका एक प्रॉपर अमाउंट हमारी बॉडी के अंदर रहना जरूरी है, that is five, four point five to five point five billions, ठीक है। वो हमारी बॉडी में इतना रहता है एक अडल्ट की बॉडी में। अब क्या होता है, इनका जो टोटल लाइफ स्पैन होता है वो हमारी बॉडी में वन ट्वेंटी डेज का होता है, वो चलता रहता है, बनती रहती है और खत्म होती रहती है। क्या हो अगर वो बने कम और खत्म ज्यादा हो तो भी उसका लॉस होगा ना। अगर वो जल्दी जल्दी खत्म हो रही है तो लॉस होगा आरबीसी का, हमारी बॉडी में काउंट कम हो जाएगा। और अगर वो बनी कम रही है तो भी हमारी बॉडी में आरबीसी का काउंट कम हो जाएगा। तो दोनों ही रीजन, डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी अगर इंक्रीज हो जाए तो भी हमें एनीमिया होगा, और प्रोडक्शन ऑफ आरबीसी डिक्रीज हो जाए तो भी हमें एनीमिया होगा। अब एनीमिया के कुछ एक टाइप्स होते हैं, जिसमें से एक सब टाइप यहीं से निकलता है, डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी, जिसे हम बोलते हैं haemolytic anaemia. Haems related with the blood and lytic मतलब लाइसिस, यानी कि टूटना, ब्रेक डाउन, ठीक है। तो, अ, आरबीसी यानी कि आरबीसी के जो रेड ब्लड सेल्स हैं वो ब्रेक डाउन हो रही है, तो क्या होगा, हमें हीमोलिटिक एनीमिया होगा, ठीक है। बाकी के जो एनीमिया है वो भी इसमें हम डिस्कस करेंगे आगे। उसके बाद नेक्स्ट कॉज आता है ब्लड लॉस, ठीक है। ब्लड लॉस हो जाए हमारी बॉडी के अंदर, ट्रॉमा के कारण हो जाए, किसी इंजरी के कारण हो जाए, कोई भी एक्सीडेंट हमारी बॉडी में हो जाए, हमें हो जाए, उसके कारण भी ब्लड लॉस होता है, तो ऑब्वियसली बात है ब्लड के साथ आरबीसी का भी लॉस होगा। Next is bone marrow depression. Depression is not always link with this CNS. Depression is, uh, जब भी कोई भी ऑर्गन जो है अपना काम करना बंद कर दे तो यानी कि वो अपनी डिप्रेस्ड फॉर्म में है, ठीक है। तो बोन मैरो का डिप्रेशन हो जाना, यानी कि बोन मैरो का काम क्या होता है, बोन मैरो के अंदर प्रोडक्शन होता है आरबीसी का, तो अगर बोन मैरो का डिप्रेशन वो अपना काम करना बंद कर दे तो ऑब्वियसली बात है आरबीसी भी कमी हो जाएँगी। उसके बाद है डेफिशिएंसी ऑफ एसेंशियल फैक्टर। अब इसके, अ, एसेंशियल फैक्टर्स की जरूरत पड़ती है हमें आरबीसी के फॉर्मेशन में, ब्लड के फॉर्मेशन में, ठीक है। तो ये उसका साथ निभाते हैं आरबीसी को बनने में। अब इसके साथी की कमी होगी तो क्या होगा, ऑब्वियसली बात है तो अभी ये बनना कम हो जाएँगी। अब वो कौन कौन से इसके एसेंशियल फैक्टर हैं, आयरन हो गया, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया और folic acid हो गया। folic acid भी, अ, विटामिन बी कैटेगरी का ही है, that is vitamin B nine, दोनों एक ही कैटेगरी के ड्रग्स हैं, सॉरी एजेंट्स हैं ये।
अब आता है आयरन। अगर आयरन की हमारी बॉडी के अंदर कमी हो जाए और उसके कारण हमें एनीमिया हो तो नाम से पता चल रहा है, उसे हम बोलते हैं iron deficiency anaemia. Vitamin B twelve की कमी के कारण हो तो उसे हम बोलते हैं पर्नीशियस एनीमिया। लेकिन folic acid plus vitamin B twelve दोनों की कमी के कारण हो जाए तो उसे हम बोलते हैं मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ठीक है? आयरन, पर्नीशियस एंड मेगालोब्लास्टिक, ठीक है? उसके बाद आता है आयरन। सबसे पहले हम आयरन को डिस्कस कर लेते हैं। तो आयरन क्या है? हमारी बॉडी का एसेंशियल एलिमेंट है, जरूरत पड़ती है हमें इसकी, क्योंकि हमारी ब्लड में आयरन मेन कंपोनेंट है और ब्लड का काम होता है ऑक्सीजन कैरिंग करना, ठीक है? तो उसके बाद मतलब फिजियोलॉजी पॉसिबल ही नहीं है। सोर्सेज सोर्सेज तीनों की मैं बात कर रहा हूँ, आयरन हो, विटामिन बी ट्वेल्व हो या विटामिन बी नाइन, तीनों में सेम सोर्सेज ही आएंगे क्योंकि तीनों के इन तीनों की अच्छी प्रचुर मात्रा इसकी इनके अंदर प्रेजेंट होती है। Liver, fish, dry fruits, egg, spinach, meat etcetera, meat में काफी अमाउंट में प्रेजेंट होता है। आरबीसी क्या कंटेन करती है? हीमोग्लोबिन। और हीम का क्या मतलब होता है? आयरन कंटेनिंग। और ग्लोबुलिन तो एक प्रोटीन होता है। तो क्या होता है, चार यूनिट होती हैं इसकी, चार यूनिट आपस में कनेक्टेड रहते हैं, बालों के गुच्छे जैसा इसका स्ट्रक्चर होता है, अगर आपने कभी पढ़ा हो उसको, ठीक है। तो ऐसा ऐसा एक स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो होती है ना, ये ये होती है हमारी हीम यूनिट और ये आयरन कंटेनिंग होती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इसका आयरन का एब्जॉर्प्शन और उसकी स्टोरेज। सबसे पहले उसका एब्जॉर्प्शन देख लेते हैं। तो आयरन दो फॉर्म में एब्जॉर्ब हो सकता है, या तो हीम की फॉर्म में और या फिर वो फेरिक आयरन की फॉर्म में कन्वर्ट हो। मोस्टली हीम की फॉर्म में ही हो जाता है। तो हीम के लिए हम डायरेक्ट एब्जॉर्ब होगा ये हमारे इंटेस्टाइन से, ठीक है, ये इंटेस्टाइन की लाइनिंग है, डायरेक्ट एब्जॉर्ब यहाँ से हो जाते हैं। लेकिन जो फेरिक होता है ना, वो फेरिक डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं होता, उसे फेरस में कन्वर्ट होना पड़ता है। इसके पीछे का रीजन क्या है, उसे फेरस में कन्वर्ट क्यों होना पड़ा? क्योंकि ये तो सीधा, ये जो फॉर्म होती है फेरिक या फेरस, डायरेक्ट कोई सी भी अंदर नहीं जा सकती। तो इसके लिए क्या होता है, एक ट्रांसपोर्टर होता है, that is D M T one, divalent metal transporter one. तो डाइवेलेंट मेटल, डाइवेलेंट मतलब मेटल तो आयरन है, डाइवेलेंट मतलब इसकी जिसकी वैलेंसी दो हो, तो दो वैलेंसी किसकी है, फेरस की है, ना कि फेरिक की, ठीक है। उसके लिए ट्राइवेलेंट की जरूरत पड़ती है हमें, लेकिन हमारे पास सिर्फ डाइवेलेंट है, तो इसलिए फेरिक को फेरस में कन्वर्ट होना पड़ा और ये अंदर चला गया, ठीक है, ये हो गया एब्जॉर्ब। अब देखो, ये तो था हमारा स्टमक कह लो इसको, या फिर इंटेस्टाइनल लाइनिंग कह लो, अपनी एक ही बात है। उसके बाद आता है प्लाज्मा में क्या प्रेजेंट है। प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है ट्रांसफेरिन। ट्रांसफेरिन के साथ फेरिक, अब देखो ये फेरस से दोबारा फेरिक में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, यानी कि इसकी इंपॉर्टेंट फॉर्म तो यही है, फेरस में इसे एब्जॉर्ब होने के लिए कन्वर्ट होना पड़ा था। अब फेरिक और ट्रांसफेरिन मिलकर क्या बना लेते हैं, आयरन बाउंड ट्रांसफेरिन। ऑब्वियसली बात है, ट्रांसफेरिन था उसके साथ आयरन बाउंड हो गया, सिंपल नाम iron bound transferrin. Bone marrow, liver और स्प्लीन के पास जाके चला जाएगा अब ये, ठीक है, और वहां पे जाके क्या करेगा, ये आरबीसी के प्रोडक्शन में हेल्प करेगा। ये था इसका एब्जॉर्प्शन। अब बात आती है स्टोरेज की। तो फेरस हो या फेरिन हो, दोनों ही एपोफेरिटिन के साथ मिलकर फेरिटीन में कन्वर्ट हो जाते हैं और यही इसकी स्टोरेज फॉर्म होती है, इसमें फेरिटीन में कन्वर्ट होकर स्टोर्ड होता है हमारा, ठीक है। प्रिपरेशन क्या क्या हो सकती है, ओरल है और पेरेंटल है। जनरली ओरल को प्रेफर किया जाता है, जैसे कि फेरस सल्फेट होगा, लेकिन कई केसों में क्या होता है, हम पेरेंटल को प्रेफर करते हैं। वन तो सबको पता ही है, जैसे कि इमरजेंसी केसेस के अंदर एक्यूट अगर डेफिशिएंसी हो गई है, और भी बहुत से रीजन होते हैं, जैसे कि ओरल का टेस्ट मेटेलिक टेस्ट के कारण हम इसको जो है अवॉइड करते हैं, और जैसे कि एब्जॉर्प्शन ना हो पाना, माल एब्जॉर्प्शन है, हमारी इंटेस्टाइन या हमारा स्टमक एब्जॉर्ब करने के काबिल है नहीं उसको, तो हम पेरेंटल फॉर्म को देते हैं। अब क्या हो कि इसके ना अमाउंट होती है दो से तीन ग्राम ही हम हमारी बॉडी के अंदर जरूरत होती है इसकी, इससे ज़्यादा अगर हो जाए तो ये पॉइजनिंग कॉज कर सकता है, और that is acute iron poisoning, ठीक है। तो इसके लिए जो एंटीडोट हम यूज़ करते हैं वो होता है डेसफेरिक्सामाइन, ठीक है। जीपैट के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, तो डेसफेरिक्सामाइन को हम यूज़ करते हैं। ये क्या करता है, आयरन के एब्जॉर्प्शन का ही रुकवा देता है, ठीक है। तो वो एब्जॉर्ब होगा ही नहीं इंटेस्टाइन के अंदर, तो ऑब्वियसली बात है उसका अमाउंट वैसे भी नहीं बढ़ने वाला। उसके बाद है मैचुरेशन फैक्टर। आयरन हमारा हो गया, मैचुरेशन फैक्टर की बात करते हैं। दो मैचुरेशन फैक्टर हमारे पास, vitamin B twelve and folic acid, ठीक है, vitamin B twelve and vitamin B nine. Vitamin B twelve को हम साइनोकोबालामिन भी बोलते हैं। अब बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में। Synthesize by the micro organism. हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, जो जी I T होता है उसके अंदर कोलोनिक पार्ट में बहुत से माइक्रोब्स होते हैं, वो भी इसकी विटामिन बी ट्वेल्व की सिंथेसिस में हमारी हेल्प करते हैं। डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है, one is to three microgram. Deficiency किस किस कारण से हो सकती है, डिस्ट्रक्शन ऑफ पैराइटल सेल्स। अगर डेफिशिएंसी की बात आए तो ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट होता है लिखना, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें। क्रोनिक गैस्ट्राइटिस, गैस्ट्रिक जो हमारी मेम्ब्रेन है, म्यूकस मेम्ब्रेन है, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन होना या फिर उनका डिस्ट्रक्शन होना, या फिर इंक्रीज डिमांड, डिमांड बढ़ जाए विटामिन बी ट्वेल्व की, कब बढ़ सकती है, प्रेगनेंसी के टाइम पे। पैराइटल सेल के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि अपना स्टमक हो गया, स्टमक की बेस के अंदर होती है पैराइटल सेल। पैराइटल सेल क्या क्रिएट करती है, एचसीएल और इंट्रिंसिक फैक्टर। इलेवंथ क्लास से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, parietal cell release HCl and intrinsic factor, intrinsic factor, intrinsic factor, बस रट लिया कि इंट्रिंसिक फैक्टर। लेकिन इंट्रिंसिक फैक्टर करता क्या है, इंट्रिंसिक फैक्टर हेल्प करता है absorption of vitamin B twelve. अगर इंट्रिंसिक फैक्टर रिलीज नहीं होगा तो विटामिन बी ट्वेल्व का भी एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। इसलिए अगर पैराइटल सेल डिस्ट्रक्ट हो गई तो इंट्रिंसिक फैक्टर रिलीज नहीं होगा, ये रिलीज नहीं होगा तो विटामिन बी ट्वेल्व एब्जॉर्ब ही नहीं होगा, विटामिन बी ट्वेल्व एब्जॉर्ब नहीं होगा तो एनीमिया हो जाएगा। और कौन सा एनीमिया में हो जाएगा, दैट इज मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ठीक है। ओके, इसकी स्टोरेज कहाँ होती है, लीवर के अंदर स्टोर हो जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके फंक्शन की। इसका फंक्शन क्या होता है, तो क्या होता है, जो टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड की मिथाइल फॉर्म होती है ना, मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड, उसको ये कन्वर्ट करता है टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड में। देखो मिथाइल ग्रुप हट गया, पहले मिथाइल था, मिथाइल नहीं है, ठीक है। अब टीएचएफ जो एसिड है, यानी कि टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड है, ये किस की में हेल्प करता है, हमारी डीएनए सिंथेसिस में हेल्प करता है। अगर ये नहीं होगा तो डीएनए सिंथेसिस इंपेयर्ड हो जाएगी और उसके कारण हमारा जो है ब्लड फॉर्मेशन पे भी इफेक्ट पड़ेगा, जिसके कारण मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होगा। अब बात कर लेते हैं folic acid की। इसका भी कुछ सिमिलर सा ही रहता है पैटर्न। folic acid को फोलेट और विटामिन बी नाइन बोलते हैं, मैं बता चुका हूँ। केमिकली इसका नाम होता है PGA, that is pteroyl glutamic acid. अभी किस किस से मिलकर बनता है पीजीए? पीजीए के अंदर होता है टेरिडीन, पाबा, पाबा मतलब कि para amino benzoic acid and glutamic acid, ये तीनों इसके अंदर होते हैं। डेली रिक्वायरमेंट होती है इसकी zero point two milligram per day. इसका फंक्शन क्या होता है, देखो विटामिन बी ट्वेल्व का फंक्शन क्या था, विटामिन बी ट्वेल्व का फंक्शन था कि जो टीएचएफ की मिथाइलेटेड फॉर्म थी, ठीक है, जो उसकी मिथाइलेटेड फॉर्म थी उसको डायरेक्ट टीएचएफ में कन्वर्ट कर रहा था, है ना, मिथाइल से उससे हटा रहा था, और ये क्या कर रहा था, हमारी डीएनए सिंथेसिस कर रहा था टीएचएफ तक, ठीक है। तो इसमें भी कुछ ऐसा होता है, टीएचएफ की सिंथेसिस कराता है, लेकिन इसका कराने का तरीका अलग है। folic acid क्या करता है, पहले तो जो डीएचएफ होता है हमारा, ठीक है, उसमें कन्वर्ट होता है, that is डाईहाइड्रोफोलिक एसिड, ठीक है। अभी टेट्रा में उसे कन्वर्ट होना है खुद को, तो folic acid कन्वर्ट होता है डाईहाइड्रोफोलिक एसिड में और डाईहाइड्रोफोलिक एसिड कन्वर्ट होता है टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड में। तो आ गया ना ये भी वहीं पे भी टीएचएफ। अब ये क्या करा देगा, डीएनए सिंथेसिस कराएगा, ये नहीं होगा तो फिर से डीएनए सिंथेसिस इंपेयर होगी और ब्लड की कमी हो जाएगी। डिफिशियंसी किस किस कारणों से हो सकती है? लो डाइटरी इंटेक, हम अपनी डाइट में ही ना ले रहे हो तो लो डाइटरी इंटेक के कारण भी हो सकता है। हम ले तो रहे हैं अपनी डाइट में लेकिन उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा हमारा शरीर, तो उसे मैल एब्जॉर्प्शन हो गया। या फिर प्रेगनेंसी के टाइम पर जैसे डिमांड इंक्रीज होगी, और कौन कौन से ऐसे फैक्टर होते हैं जिसमें डिमांड इंक्रीज हो जाती है, यानी कि वो सारे फैक्टर अगर हमारी बॉडी में कुछ हम ऐसी ड्रग्स लेते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर एक्सक्रीशन बढ़ा रहा है आयरन का, folic acid का, तो वैसे केसेस में भी हमारी बॉडी के अंदर डिमांड इंक्रीज हो सकती है, ना कि सिर्फ प्रेगनेंसी में। दूसरा, सर्टेन ड्रग्स इंड्यूस करती हैं इस चीज़ को, जैसे फेनिटोइन होगा, फिनोबार्बिटोन होगा, ये क्या करती है, एब्जॉर्प्शन को रोक देती है, एब्जॉर्प्शन नहीं होने देती folic acid का, तो उसके कारण भी क्या होता है, एनीमिया हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अब क्या क्या यूज है, तो ऑब्वियसली बात है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया इनकी कमी के कारण हो सकता है, होता है, तो उसको ट्रीट करने में हम ये लेंगे। folic acid की डेफिशिएंसी में हम इसको लेते हैं। प्रेगनेंसी के टाइम पे आप लोगों ने नोटिस की होगी ये बात, प्रेगनेंसी के टाइम पे जैसे आंगनबाड़ी के अंदर हो गए और दूसरे सिविल हॉस्पिटल्स में आशा वर्कर्स के द्वारा फ्री में सरकार से folic acid और आयरन की टैबलेट्स प्रोवाइड की जाती हैं प्रेग्नेंट लेडीज को। तो इसका मेन रीजन क्या होता है कि एक तो उनकी डिमांड बढ़ जाती है बॉडी में प्रेगनेंसी के टाइम पे, तो इसलिए जो है प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है। और उसके कहाँ पे जरूरत होती है लैक्टेशन प्रोसेस में, और जो ग्रोथ होती है इन्फेंट की वो नॉर्मल हो, इसलिए folic acid सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस चीज़ में। अब Haematinics का एक लास्ट टॉपिक हमारा छोटा सा टॉपिक बचता है जिसे हम बोलते हैं एरिथ्रोपोइटिन। छोटा सा टॉपिक है, सिर्फ इसको आपको पता होना जरूरी है क्या होता है। ये एक हार्मोन होता है, ठीक है, और कहाँ से सिक्रेट होता है, जो अपनी किडनी होती है ना, किडनी की पेराइटल सेल्स उसको रिलीज करती हैं, ठीक है। पेराइटल सेल्स से ठीक अभी हार्मोन निकल गया, अभी रिलीज हो गया। अभी क्या करेगा, ये जो बोन मैरो है उसके अंदर प्रेजेंट होती है स्टेम सेल्स, स्टेम सेल्स को स्टिमुलेट कर देता है, जिसके कारण क्या होता है, बोन मैरो का काम क्या होता है, आरबीसी को प्रोडक्शन कराना। देखो फॉर एग्जाम्पल ये हमारी बोन मैरो है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होती है, स्टेम सेल्स है, और ये स्टेम सेल्स क्या कराती है हमारी, यानी कि बोन मैरो का मेन नॉर्मल फंक्शन क्या होता है, आरबीसी को प्रोड्यूस कराना, ठीक है, प्रोडक्शन कराना। अब क्या होता है, ये जो एरिथ्रोपोइटिन आया, आके इसकी जो स्टेम सेल्स हैं इसको स्टिमुलेट कर देगा, ये स्टिमुलेट होती है आरबीसी प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, और या नहीं हो रहा हो तो वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये कब होता है काम, एरिथ्रोपोइटिन रिलीज कब होता है, एरिथ्रोपोइटिन एक नेचुरल रिस्पॉन्स के टाइम पे रिलीज होता है, यानी कि हमारी किडनीज को रिलीज करती है इन रिस्पॉन्स ऑफ एनीमिया। से हमारी बॉडी के अंदर एनीमिटिक कंडीशन आ जाए ना तो ये अपने आप रिलीज होना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन कई बार कंडीशन इससे भी ऊपर चली जाती हैं, तो उस टाइम पे टैबलेट्स वगैरह की हमें जरूरत पड़ती है, आयरन विटामिन बी ट्वेल्व वगैरह की। So that's all about the haematinics. In next lecture we will discuss about the coagulants and anticoagulants. So बहुत टाइम बाद दोबारा से स्टार्ट किया है चैनल, तो I hope आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। और साथ के साथ जो है आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करके मुझे बताएं मेरी गलतियां, ताकि मैं इंप्रूव कर पाऊँ। और अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक होकर पूछ सकते हो। सेकंड थिंग, आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, क्योंकि अगर चैनल ग्रो करेगा तो मेरा भी थोड़ा सा मन होगा काम को आगे बढ़ाने का। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि शेयर ज़रूर करें। मैं हिंदी में अपनी वीडियोज़ लेके आऊँगा, लेकिन कंसेप्ट क्लियर कराने की कोशिश पूरी करूँगा। ये मेनली उन, उन लोगों के लिए है जिनके कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाते बैचलर्स में, और हम जो है पीछे।